बिश्विल्य हर्माने रहीम आज के रही वीडियो ते हमीं कांप्लेक्स पावर डिसकस कुरबो एबंग आपना दिर्माने जे कोई कंफीज ना छे शिटा के दूर करवर चस्टा कुरबो जम उनके एक जोने स्टूडेंट आमां के लिखे छे गीजा टिया के वायं विन्हेट कांप्लेक्णा पावर लिखे निज रिके धूर के ब्र चस्ट्रैग्र टीरिखे थी यह विल्प के लेट्री काया ह्म एजिर्टально एं रिदल्शंग इडिज्ट्र हुनम इचिस्टंस गुनम् झिलिए किस्तूर इंट्यूम्मर परिए कुरि यह हो आक ब्राव द्राव प्रार्व प्राव और्वे invers माद गूर अम रा- रील-पाव द्रेक्टिब्र आवां करीव इधरें लेल-पावर ड्रेक्टिब्र अवं कंपलेक्ट वर रिप्रेंट कुरी नोन अस पावर ट्रांगल एक हम पावर ट्रांगल एर दूइत शेप हो छे जोखन लोड एंडक्तिव लोड हाय तोखन आम रा एटा के पॉस्टिव डारेक्शन निये जाई देटा हो छे अगें रियल पावर और रेक्टिव पावर और काम्पलेक्स पावर अबंग जोखन कैपस्टिव लोड है तोखन एटा नीचे चले जाबे नेगेटिव साइडे चले जाबे और पावर ट्रेंगल ता ए मत हाबे हो Since almost all industrial loads are inductive therefore we will only study this diagram So industry ते अपना जानें motor यूज होए एबंग motor होए छे primarily inductive load with some resistance से ही जणनों हम्रा केवल मत्रों ए डाइग्राम टाथ के concentrate कोरवा सब्तों प्राथ में active power की होए छे active power जेता काज करे active power is the actual power used by the load एबंग ए एटा चलों आमादें load एखनें resistance टा केवल मत्रों power consume करे से ही जणनों एटा के बला होए active power एबंग एक्टिव पावर एर unit होए छे watt active power एर जणनों alternative words यूज होए छे किछों लोकी एटा के real power बालें किछों एटा के actual power बालें कोई एटा के true power बालें एबंग एटा watt full power बाला होए एबंग एटा useful power बाला होए किछों एक्टिव पावर बाला होए रिप्रेजेंट करा होए बाई पी एबंग एटा यूनेट होए छे watt जाकुन जमान करें हम्रा DC सर्कीट है पावर पादा करें पी इस वी इंटु आई अध्यैश्य होते है इसी सर्कीट है हम्रा ए फार्मूला टा यूज कोरबो वी आई कॉस्ट्वी मैंनस थेटाई है तेटा बी मैंनस थेटाई होए छे थेटा वी ए एंगल्ता एटा निए रेफ्रेंस लाइनर शॉंग यह जो वोल्टेज ऑर एंगल्यल टा किय आम्म बू बोली थेता आई अभूंग ए दुटा है जोखना आम्रा सब्टाक्ट कुरे निवो ए अंगलता हुए चे थेता वी माइनस थेता आई बिट्वीन करेंट एंड वोल्टेग तो थेता वी माइनस थेता आई ए फॉर्मूलाटा आम्रा यूज़ कोरी फॉर एक्टिव पावर इन केस अफ एसी सर्कुट एक नाशन नाम्रा स्टडी गोरी रियक्टिव पावर की होए चे प्रत में अपने एसा किटर देखे लान इता होए चे इंडक्टिव एलेमेंट एक न थेके फिनॉमेना की होए चे एक न जोखना आम्रा एसी सप्लाइट देई तो जोखन जीरू थेके पॉजटिव मैक्स इसा किता है इंडक्टर टाके चार्ज कोर बें तार परे की होए जाखन एई इंपुट वोल्टेज जीरू थेके नीचे आश पे तो खौन इंडक्टर टा करेंट बैक सेंड कोर बें तूदी सोर्स एबंग जाखन एखन है एगें सोर्स थेके करेंट जबें लोड़े और इंडक्टर है एबंग एखन थेके इंडक्टर थेके करेंट जबें सोर्स से शे जोनना अमरा बोली जा करेंट बैक एंड फोर्थ फ्लो करें बिट्वीन सोर्स एंड लोड एबंग जखन आपने जे मीटर वाट मीटर मद्द में एपावर टाके मेजर कोड़ते पार अबंग एपावर टा जेटा कामरा रेक्टिव पावर बोली रेक्टिव पावर एर फार्मुला है चे वी आई साइन थेटा वी मानस थेटा आई नो कोश्चन इच वाट शुद बी इट्स उनेट आउश्ण नामराइट अके कंपेर कोरी विद अ अक्टिव पावर एर फार्मुला चेलो वी आई स्थेटा वी मानस थेटा आई एकने की वे चे वी आई साइन थेटा वी मानस थेटा आई एकन साइन एक्ट नामबर हो चे साइन थेटा वी मानस आई इस या नामबर जे मते एकनाओ कॉस थेटा वी एक्ट नामबर चेलो वी आई मल्टिप्लाइबाई या नामबर जा आखना आमरा डिके ची वाट यूनेट वाट लिके ची शे जोन्नों एकनाओ वाट शुद बी जावेद जावेद तर एट रही एटावाट क्या मनें आत्या और आत्या पावज्ड पावार ब्रूपा अब बमने में अधिक श्यावंप मतर्यी अधिक करताता आओ ना चिला लो जावेद एबंग दी ती तर नाम छिलो जावेद, एई जावेद तर एटा हाइड, शॉट हाइड छिलो श्री जन्नो, एटा के आमरा बोलतम जावेद शॉटी, एग्जेक्ली सेम टेक्नीक, एटा जन्नो, इंस्टेड आप राइटिंग वाट, आमरा है, एटा नाम दिये छी, एग्वर, एटा के बालो है, वोल्ट एम्पेर रियक्टिव, तर पो रहे, एक्वनाशी हमरा, कांप्लेक्स पावर है, जा खोने दूता पावर, जी एक्टिव पावर, एवां, रियक्टिव पावर, एटा के आड कॉर्बो, ता को नाम रहा, आपे ते पाई, कांप्लेक्स So, the complex sum of the real power and reactive power is known as complex power. एब आग अने गुलो फॉर्मुला अदिते हो छे, आम अदर बोहिते, अपने जी फॉर्मुला टापने चान अपने यूज़ कुरते पारें to calculate the complex power S. तार पूर एक्ट पावर जटागे बॉला है, apparent power. एपावर टा अने student confused होएचे के apparent power अबंग complex power मद्धे फारग किया चे. So, फारग एचे, the magnitude of the complex power with the phase angle ignored is called apparent power. एपावण इटर जण नों आमी एक्टा छोबीर दिये ची. एई मुटे, एई पिक्चर टा देखंगें आपने, एखंगें with all dress एटा होएचे complex power. एपावण without dress, that is the magnitude, is the apparent power. तो इच्छो भी तक आपने माने रखबें तोखन आपने देल के अपरेंट पावर एवन कांप्लेक्स पावर एर कन्फीएन दूर होए जावे तो इच्छ फार्मूलाट चीलों फोर कंप्लेक्स पावर एक अंधा क्यामरा जाकों ओने फेस अंगल टा रिमूब कोरें दिवो इग्नोर कोरें दिवो तोक्वंच फामूलाट होबे शेता होबे मैगनिचूद अमरे बार सोकरी बैं मैगनिचूद एवंग एटा चे वी आर फेज एंगल आपने इग्नोर को रहिए दिए का ने अट्प आपने एग्नोर को रहिए है सो एई डाग्राम तक आम ने लागे इन पावर डाग्राम तक दीखी एक एटा हरे चन्लों हमादे अटा हरे लुदा एक्टिप ऑवर अंगवर कोंप्लेक्ज पावर जोखोन एटर magnitude ने तोखोन ओटा के बला होए apparent power एगेन एक question जमन करे आमादर student पुछे शीलो KVA, KVAR और KW की होए चे आश्टो निका ने देखी एटर एक्टर चेलो आमादर एक्टर पावर जेटा के आमरा Watt लिखे चिलाम एबां reactive power टाके आमरा VAR लिखे चिलाम एबां एदूतर combination जेटा हवे complex power शेटर आमरा केबल मात्रो VA लेखो एटा होए चे जोखन वैलूता small value होए जोखन large value होए तोखन हेटा के आमरा एक्टिव पावर टाके एक्टिव पावर टाके आमरा KW लिखे नहीं हो instead of W kilowatt एटा के बाला होए KVAR एबां एपरेंट पावर अथवा complex power बोथ हैव सेम यूनिट के वी ए शुक्याबल मत्रो आर्म आमरा लिखी जोखन हमरा reactive power डील कुरी और यूनिट के वी ए यूनिट के वी ए एक्टे एग्जाम्पल आमी विखना दीची शेजन ताके आपना दिर ख्लारिफाइग होए जाए इकां सेप्ट है इमाने करन वोल्टेज अक्रॉस लोड इस VT 60 को सो मेंगा टी मिनस तंस अम्रा मिनस तन एकना प्लाट को रिची from reference करेंट होए चे 1.5 को सो मेंगा टी प्लस 50 तो इता होए चे करेंट प्लस 50 दिग्री find the complex and apparent power so एक दूटर गिवन छिलो एटा क्यामरा आमा देर जी फार्मोरेटर आपने चांड शेटा के यूज कोरते पारें आम ये खाने ए फार्मोरेटर यूज कोर्ची प्राथम है सो इता वी आरमस आई रमस आमा देर के चाहिए एबाँ हमार देर आंगल थेटा वी एबाँ थेटा आई एक अंते के देखन आमी इता मैगनेचूद आपन आंगल लिखे निया ची तो वी मैक्सिमम और वी फेजर अक्चुली इस 60 माइनस एंगल 10 एबाँ आई एम और आई फेजर इस 1.5 एंगल 50 इता के चाहिए अर्मस करें आमी डिवाइड बें अंडर रूट टू कोरे नहीं तो इता हुए छे आर्मस वैलू एक वन ए फार्मुलाटर थे आमी प्लाग इन कोरे एस पाता कोरे नहीं आयर्मस आयर्मस श्री Hey year手 यूजकारं जाहिए चर्थे भी आयर्मस एकड़ा आयर्मस कॉन्स आयर्मस कॉंजोगैट वबी एर्मस यूजकर बूस्थे क्लेन आयूर10 रूट जो और अधा है इस चाहिशे स्बाइपाब तो या उन्अ मिल्क एफॉ닥 10 कॉटरी श्यूंज प पार्वान अमां जी आपने एकन थे के देकन यह 45 टा की चलो इता अमागनिटूद चलो so apparent power apparent power will be only magnitude without angle without rest so apparent power is 45 among complex power चलो 45 angle minus 60 ये गिवाइघ कब्ल्क्स पावर इड्वांटेज ची है आफ कैस वूलों आतर्यاب आप जाफंधन आपने कांप्लेक्स पावर मौने कर को रहे लोनी कांप्लेक्स पावर ताहा है मी रा कालकुले है सी एकल तो 45-60 जोको नेटा के आपने विद्धी हल्प आफ क्याल्कुलेटर फां पोलर तु रेक्टंगुलर कन्वर्ट कुर बन तोकुन यह आंसर था पावें ए प्रासम पाथ होगे रियल पावर और एक्टिव पावर रिकार की डारेक्ट आपने दिखते पारन दाट पी इस 25 22.5 वोल्ट एवंग ए दीटी यूटा होगे रियक्टिव पावर प्लस क्यू प्लस जे क्यू शेजनों क्यू है जबे माइनस 38.97 एवंग एटर यूनिट होगे वी ए आर सो जखोन आपने कोस्टिव फाल कुर बन कैवल मात्रों कॉंप्लेक्स पावर पहता कु अमिया अश्रकुरी आपना देर कंफ्यूजन एकां थे के किछ मात्रों क्लेर होए छे धुन्डवाद ओके एक्टा क्वेस्टन चेलो वाई वी यूज आई क्वान जुगेट जमुन आम रा प्राफ्टन एक क्वेस्टन टा सॉल कोरे चीं देखें ए तके आम रा डायरेक् मुलर मद्धे काल्कुरेट कुरते पारी ही फामुलर टा यूज को रहे है फॉर्टी फाइब माइनस सिक्स्टी अब ऑंग जमन को रहे आम रा माइनस कोस्टन शाल कोरी फाइब माइनस थ्री बराबर है तू एकुन निव कांसेप्ट है जेता के लिखा हुए फाइब प्लस माइनस थ्री इस इक्वल टो टू एटा आपने दंबर लाइने मर्दों में एटा के सौल कोरते बारबर सेम कोस्टन सेम आंसर टू डिफरेंट टेक्निक्स शहीं जोन नो एक जोने बोले छे ए फामुलेटा वैलिट और एक जोने बोले छे आम एटा रिशांगे जहां आई कांजुगेट यूज़ कोरे दे ए फामुलेटा आम राइन यूज़ कोरी जैकाने आई कांजुगेट पता कोरे नहीं लिखें ऑन पॉनपॉंट फाइब माइनस फिफ्टी अब एक फामुलेटा यूज़ कोरे वो आम राज शेम आंसर बेते बारी एखन थे कि एखन देखन एखन एफ फॉर्मुलेट आम रेजूच कोरे ची ए एंगल टा एखन कीवे जबे वी इंटो आई वी एंगल चेलो माइनस 10 प्लस आई कांजुगेडर एंगल चेलो माइनस 50 से जोन्नो आम देर आंसर हवे 45 माइनस 60 भी है फे जोन्नो एटर के निये चिंता करें कर बना क्या बल्माद तो जे फॉर्मुलेटर आपने इजी माने करें शे फॉर्मुलेटर के अपना यूज़ कोरते पार बना दौनवाद